हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल में। सो दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कुल्फ़ी वाला जो है बर्फ़ में नमक क्यों मिलाता है, इसके पीछे क्या रीज़न है दोस्तों, क्या फैक्ट्स हैं, तो आइए जानते हैं। ऐसा कि हम जानते हैं कि गर्मी के मौसम आते ही हर गली मोहल्ले और चौराहे पर कुल्फ़ी वालों की घंटियाँ सुनाई देने लगती है और कुल्फ़ी की घंटी की आवाज़ भी सुन सुनते हैं दोस्तों। कुल्फ़ी खाने के लिए हमारा मन भी ललचाने लगता है। आपने देखा होगा कि कुल्फ़ी बनाने वाला व्यक्ति कुल्फ़ी के साथ बर्फ़ की सिल्ली भी लाता है और फिर उस बर्फ़ की सिल्ली को तोड़कर उसमें नमक मिलाता है और फिर उसके बीच में कुल्फ़ी का बॉक्स रख देता है। तो क्वेश्चन यही है कि दोस्तों, बर्फ़ में कुल्फ़ी में नमक क्यों मिलाया जाता है, इसके पीछे का साइंस क्या है। तो इसके पीछे का साइंस यह है दोस्तों कि सबसे पहला हिमांक जो कि Freezing point कहलाता है, दूसरा आपका क्वाथनांक Boiling point और तीसरा जो है हिमांक जो कि Depressssion in freezing points होता है। तो आइए अब जानते हैं दोस्तों इसके पीछे का रीज़न क्या है। तो हिमांक सबसे पहले जानते हैं कि हिमांक क्या होता है दोस्तों। हिमांक को इंग्लिश में Freezing कहा जाता है। हिमांक का अर्थ होता है वह ताप जिस पर कोई द्रव ठोस अवस्था में बदल जाता है, जैसे पानी का हिमांक जीरो डिग्री सेल्सियस है। इसी के कारण पानी का तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस पर आते ही पानी जमकर बर्फ़ बन जाता है। क्वथनांक यानी Boiling point, तो क्वथनांक का अर्थ होता है वह ताप जिस पर कोई द्रव उबलने लगता है, जैसे पानी का क्वथनांक 100 डिग्री सेल्सियस, मतलब पानी 100 डिग्री सेल्सियस पर उबलने लगता है। हिमांक Depressssion in freezing, जब किसी पदार्थ में कोई अवाष्पशील पदार्थ जो भाप बनकर नहीं उड़ सकता है मिला देते हैं तो उस पदार्थ का वापस दाब घट जाता है और साथ ही हिमांक भी घट जाता है और क्वथनांक बढ़ जाता है। तो इसका मतलब यही हुआ दोस्तों कि बर्फ़ में नमक मिलाने से बर्फ़ जल्दी नहीं पिघलती क्योंकि उसका क्वथनांक बढ़ जाता है और जो है बर्फ़ पिघलने से बच जाता है, जिससे कुल्फ़ी वाले को नुकसान कम होता है और नमक मिलाने से कुल्फ़ी वाले को दोगुना फ़ायदा हो जाता है दोस्तों। बर्फ़ भी नहीं पिघलता और कुल्फ़ी भी जो है जमा रह जाता है। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो दोस्तों, please like and subscribe my channel and press bell icon.